देखिए लेटिस्ट एपिसोड्स बिलकुल अड़ फ्री समझे समधी जी मेरा ये महा मुल्यवान रत्न आज से आपके पास सुरक्षित रहना चाहिए मैं कह रही थी कि इन्होंने ये उस लड़की को आशरवाद देकर आ गए है क्या आशरवाद प्रीत राम ये काम तूने सही नहीं किया तेरे ससुर को पता चलेगा तो क्या होगा तोरे साहबों के साथ प्यापार करते करते सामाजिक रीती रिवास भूल गए हो क्या लड़का जाकर लड़की पसंद कराया और बापने इसका समर्थन किया जी जी मेरे लिए पिताजी को इतना छोटा होना पड़ रहा है ससुर माहशेह आज मैं जो भी हूँ वो सब आप लोगों की दया से हैं इस बात को मैं कभी नहीं पुला आपने मुझ पर भरोसा करके अपनी बेटी को मेरे हाथ में दिया है मैंने उस भरोसे का सम्मान किया है मैं हाथ चुड़ के अनुरूत करता हूँ कि आप इस विशय में भी मेरे उपर भरोसा रखी मैं उस लड़की की कुंडली लेकर आया लेकिन हाँ मैंने उनको ये वादा किया है कि वो लड़की इस घर की ग्रह लक्षमी बनेगी ओ तो तब तो बात करने के लिए कुछ बचाई ही नहीं है प्रीत राम तुम एक बात कान खोल कर सुनू ये शादी अगर होती है तो मानना परिवार का कोई भी इसमें शामिल नहीं होगा कोई नहीं इसके बावजूद भी तुम अगर ये शादी कराते हो तो ओ जुकी जुकी ओ जुकी बात तो सुन ओ जुकी इतनी सारी बाते होने के बाद भी पिताजी के चेहरे पर मुस्कान क्या बात है पिताजी आपकी आखों में आसू क्यों है आसू पोचिये देखना सब ठीक हो जाएगा रगुवीर हमें परिशानी में डालते तो है पर फिर वही हमारी रक्षा करते हैं है अरे बूआजी चली चली घाड पर चलिए नहाना नहीं है चली हें चली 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 है पानी नहीं भरना है क्या पोरा दिन बैठे रहेंगे नहाएंगे खाएंगे नहीं क्या का के को बड़े भाईया, ओ छोटे भाईया, तुम लोग फिर से मेरे बारे में, मेरे बारे में सोचकर परेशान मत हो, देखो मेरी बात मान लो, नहीं तो मैं गले में कलश बांध कर पानी में ढूप बरूँगी, रानी, ये तुने क्या कहा बेटी, क्या कहा बेटी, ये तुने क्यो क्यों कहा बिटी, क्यों कहा, क्यों कहा ये तुने, चाची मा, पिताजी से एक सवाल मैं करना चाहते हूँ, बैठा खाड़े में इतने सारे लोगों के बीच, उन्होंने मेरे पती का इतना बड़ा अपमान कैसे किया? बड़े बुजुर्ग तो ऐसे डाटते हैं, उससे क्या? उसका क्या मतलब? मानती हूँ, वो बड़े बुजुर्ग हैं, एक समय उन्होंने मेरे पती को आश्रे भी दिया था, लेकिन चाची मा, मेरे पती तो इस घर के मुख्या है, उनका सब के सामने इतना बड़ा आपमान? जुगी, दिमाग गरम मत कर, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, प्रीत राम को तेरे पिता के पास जाना पड़ेगा, उनको मनाने के लिए. कब ही भी नहीं, मेरे पती कही नहीं जाएंगे. उनके बारे में बिना कुछ जाने, पिता जी इतनी सारी बातें उन्हें कैसे बोल सकते हैं? आहा, आहा, आशांती बढ़ाने से आशांती होगी, प्रीत राम ने भी तो कुछ सही काम नहीं किया है, ना? मेरी वज़ा से इतनी आशांती, पिताजी का अपमान? नहीं नहीं ये शादी होने का कोई मतलब नहीं है शादी नहीं होने से अगर समस्या का समाधान होता है तब यही सही है ये शादी मुझे ही रोकनी होगी किसी को बताये बिना मुझे ही फिर से हाली शेहर जाना होगा जमना बहु, तुम लोगोंने पाज़ाएं, तुम लोगों ने पानी भर लिया गया, तुम लोगों के पाप के कारण सारे गाउं में अनर्थ हो जाएगा, अनर्थ, नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता, पंडित जी ने ऐसी बात क्यों कह दिपुआ जी, गाट पे नाओ तैयार है चोटे मालिक, तुमने वो पोटली ली, जी हाँ, यह क्या है, देवर जी, इतनी रात को कहा जा रहे हैं, छोटे मालिक नाओ हाली शहर की तरब जाएगी ना, हाँ, सर्वनाश, और देर मत करो, चलो, देवर जी, यह आप क्या कर रहे हैं, छुटे से रात को आप हाली शहर जा रहे हैं, अगर लोगों को पता चल गया तब क्या होगा, सोचा है आपने, मैंने सब सोच कर देख लिया भावी जी, आप दरिये मत, आपका देवर कभी ऐसा काम नहीं करेगा, जिससे मेरे पिताजी का सर जुग जाए, मैं वेश बदल कर जाओंगा, कोई पहचान नहीं पाएगा, सिर्फ उन्हें बोल कर आओंगा कि वो इस शादी के लिए राजी ना हो, मैं पिताजी को तो समझा नहीं पाऊंगा, इसलिए उनसे अनुरोद करूँगा, लेकिन वो लोग राजी होंगे, उस लड़की का तो आशिरवाद तक हो चुका है, तुम्हारा अभी क्या होगा देवर जी, तुम ने तो उस लड़की के लिए माफ कीजिए भावी जी, मैं आपकी बात इस बार नहीं मानूंगा, सिर्फ मेरी खुशी के लिए पिताजी घर के सभी लोगों के विरुज जाकर उस लड़की का आशिरवाद करके आए, इसलिए मानना परिवार के संबंदों में दरार आई, आपको तो पता है भावी जी, पिताजी ने आज तक कभी नाना जी को निराश नहीं किया, वो हमेशा कहते हैं कि मन्ना परिवार ने उनको आश्रे दिया था, और अभी वो ना तो नाना जी का मान रख पा रहे हैं, और ना मेरा दिल तोड़ पा रहे हैं। अपने प्यार के आगे, एक बेटी का कर्तवे मेरी लिए ज्यादा मायने रखता है, लेकिन देवाची, महरबानी करके मत रूकिये, चलो शंकर्लाण, लक्ष्मी चनातर, क्यों आप किसी इंसान के नसिप पर सेर्दुख लिखते हैं, क्यों बगवान, क्यों? कर दो? पंडित जी काम हो गया उस कुए में जहर वाले पेड की जड़ डाल के आया हूँ हाँ सब लोग उस कुए का पानी ही फीते है कल गाओ में मां मारी ही होगी बडित जी अब आपकी बात सोला आने सच होगी हाँ मा मेरा कोई दोश नहीं इसमें इसके अलावा मेरे पास कुई चारा नहीं था मैं अगर ये सब नहीं करता तो ये गाओ वाले मुझे मुख्या नहीं मानते ना लेकिन वो जिद्धी हारू मेरे फैसले को अमान्य करता है मानता नहीं है बड़े लोग के साथ रिष्टेदारी करने का शौक है ना अब तुझे समझाएगा मेरी बात ना मानने का फल क्या होता है पंडी जी मैं आपके लिए अच्छा सा आश्रम बना दूंगा गाओ के सारे लोग आपको भगवान मानने लगेंगे आप मेरी शादी उस रानी के साथ करवा दीजिये पंडीची मेरी बात लेंगे सुनो रगुवीर कल मैं पूरी रात सो नहीं पाई लेकिना पंडित जी के अभिशाप को सच मत होने देना न्यायरत्न पंडित ने कहा है रानी की शादी रोकनी है पड़ेगी कि नहीं तो तुम लोगों के पाप के कारण सारे गाउं में अनर्थ हो जाएगा क्यों मेरे पाप कब होगी काउ की लोगों को बनना पड़ेगा क्यों उन्हें परिशानी होगी जो होना है मुझे हो जाए आपने अगर उनके साथ कुछ किया ना तो मैं सारी जिंदगी आपसे नाराज ही रहूंगी यह मैं कह देती हूं खेमी ओ खेमी कहा अंदर खुसी है एक बार बाहर आजा नहीं तो देखना इस गाउं के सारे लोग तुम लोगों को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे देख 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 यह देख मेरे पच्चे की क्या हालत हुई है देख लें इसे क्या हो गया कि न्यायर अतने पंडेची ने सही कहा था ना उनकी बात सच हो गई सच हुई ना यह शादी तुम लोगों को रोकनी पड़ेगी पाप है यह पाप है पाप है देखो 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 हारू देखो न्यायरत्न पंडित की बात ना मानने का नतीजा देखो अरे स्वयो मा काली उनके साथ जुड़ी है अरे अरे मा का अभी शाप फलना शुरू हो गया है देखो हारू अभी अगर तुमने यह शादी नहीं रोकी तो महा मारी हो जाएगी पूरा गाव एकदब खत्म हो जाएगा पंडित जी की बात ना मानने से क्या होता देखो दे रानी यह तो छुआ छूत की बिमारी है तू पागल हो गई है क्या नहीं नहीं बुआ जी मुझे जाना ही पड़ेगा मेरी कारण गाव के लोग क्यों मरेंगे मैं इस बारे में पंडित जी से जरूर बात करूंगी मैं यह अन्याय नहीं होने दूंगी जब तक यह भाई ठ रानी, मेरा बेटा, रानी, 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 रोजा बेटी, रानी, पात्त सुनो आप तो पैचान में नहीं आ रहें, छोटे मालिक, एकदम फकीर लग रहे हैं, आपकी माची भी आपको इस भेस में पैचान नहीं पाएगी चंकरलाग, उस तरफ इतना रोना दोना कैसा? इतने लोग इस तरफ क्यों भाकर आ रहे हैं, जाओ, जाकर देखो तो, जो आज्या मालिक आज्या मालिक झाल झाल इस बार चंदर के लिए जिस मा लक्ष्मी को मैंने चुना है उसे देख कर आप खुद ही आश्चरे चकित रहे जाएंगे उस लड़की की कॉंडली में लाया हूँ आप उस पर विचार कीजिए यदि विचार करने के बाद आपको लगता है ये लड़की चंदर के लिए अनुरूप नहीं तो आप जो भी मुझे आदेश देगे मैं बिना कुछ कहे वो मान दूंगा लेकिन उससे पहले महरबानी करके इस परिवार के इतने बड़े अनुष्ठान में शामिल ना होने का फैसला आप मत लीजी चक्रबॉर्ती महाशाय आप हमारे वंच के कुलपरो ही थे आज आपके फैसले के ऊपर हमारे वंच का मान सम्मान हविश्य सब कुछ निरभर है आप अभी अभी क्या भी मुझे एक कुणली की गणना करके बताईए आप खुद ही कुणली गणना कर सकते हैं इसके बावजूद आप मेरे पास आये हैं कि इसकी कुणली है ये मानना माहश है हुआ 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 है आप रहे हैं न्याय रतना पंडित जब पूजा करते हैं तो डर से उनके पास कोई जाता ही नहीं और हमारी रानी उनके इतने पास खड़ी है जाओ ना उसे लेकर आओ ना उसको वापस ला सकते हैं हमें पता नहीं खेमी रानी के स्मिट्टी की बनी हुए उसने एक बार जिद कर लिये तो वो किसी की नहीं सुनेगी जब तक जमुना का बेटा ठीक ना हो जाए वो ऐसे ही इसी तरह यहां बैठी रहीगी इतना तेज जैसे कोई रुद्रमूर्थी देवी हो जैसे अभी सब अन्याई का नाश कर देगी पंडित जी आखे खोलिये दो पंडित जी जाए रुद्रमूर्ध पंड़्या अन्याऊ झाल झाल आश्चरिय है आश्चरिय जनक कुणली इतने सालों से कुणलियां मिला रहा हूँ लेकिन ऐसी कुणली तो आज तक नहीं देखी ये बाली का समान्य बाली का नहीं है ये भगवान का अंश है आपकी गणना क्या कहती है मानना महाशाय अश्विन मा की क्रिष्णा पश्चमीति थी पे एक दरित्र घर में इस दड़की का जन्व हुआ था अश्विन मा के जन्वे इसकान्या के ग्रहन अक्षत्र ये कह रहे हैं कि ये मा दुरका का उंच है जगदर्शी जगात्री मा जैसे अपनी इच्छा अनुसार भेकारी महादेव के साथ घर बसाया था ये लड़की भी अपनी इच्छा अनुसार एक गरीब माबाप के घर जन्मी है वो सकता है इसके पीछे भी कोई महानु देश छिपा है सवीश्वरी लीला है सवीश्वरी लीला है मानना महाशय श्री कृष्ण की तरह इस कन्या का भी रोहिनी लगन में जन्म हुआ है ये बहुत ज्यादा यश्प्राप करेगी जो भी इस लड़की को तकलीव देगा तो एक अद्रिश्य सुदर्शन चक्र उसे काट डालेगा और ये मेरा पक्का विश्वास है तुझे तो यकिन नहीं हो रहा था भगवान के अभिशाव से अनर्थ हो सकता है एक प्राम्हन की शक्ति को स्विकार नहीं कर रही थी और अब आ गई हो दया की भीख मांगने मैं आपके पास दया की भीख मांगने नहीं आई अगर मुझे दया की भीख मांगनी होगी तो मैं मा काली से मांगूंगी मैं एक बात पूछने आई हूँ क्यूं? क्यूं मेरी वज़े से इस बच्चे की हालत ऐसी हो रही है? अगर गलती मैंने की है तो सजा मुझे दीजिए तु मेरे पास आई है जवाब मांगने इतनी बड़ी हिम्मद तुम्हारी तेरी शक्ती को मैं समाब्त कर दुगा मैं तेरी शक्ती को खतम नहीं करता तो मेरा नाम फास कर न्यायरतन नहीं एक ही श्राप से जितनी मर्जी श्राप दे दीजिए मैं डरती नहीं हूँ मा काली किसी के बिना कुछ गलत किया ऐसे ही सजा नहीं देती हाँ तेरा इतना हैंका सोच रही हो अमीर घर की बहू बनेगी इसलिए यहाँ आकर तुम मुझे ग्यान देगी इस न्यायरतन का अपमान करोगी मैं मा का सेवक हो देख क्या कर सकता हूँ देखता हूँ कौन अमीर खांदान का बेटा आकर तुझे बचाता है मैं तेरा अंद कर दूँगा अंद कर दूँगा शक्ति रूपेल सनस्थीता शक्ति रूपेल सनस्थीता शक्ति रुबेल से नस्तिता शक्ति रुबेल से नस्तिता कि रानी के अंदर ऐसा क्या देखा जो देखकर पंडी जी इतना डर गए यह सब पहले से ही तह था किया यह सब भगवान की मर्जी है यह क्या देख लिया मैंने मैं तो शादी को रोकने आया था शक्ति रुबेल से नस्तिता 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 प्रहें, क्या हुआ? कहा है आप लुग से जंदी से यह आपर आए CO también huh राणी! राणी! पंडी जी, पंडी जी, उन्ये! राणी, यह वो पंडी! राणी! खेमी, यह क्या हुआ न्याय रत्म पंडीत को? इस बच्चे को ठेक करके यह खुद ही बेहुश हो गए? लेकिन अब क्या होगा? उन्हें तो हम ऐसे कोई छूब ही नहीं सकता! यह सब कैसे हो गया? मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है. वो तो मेरी ही तरफ गुसे में आ रहे थे. अचानक पंडीचे रुप गये. इसके बाद गिर गये. क्या बात हो गई? और भाई को कब होश आया? मैंने तो ध्यानी नहीं दिया. सब भगवान की लेला है. सब उनकी ही लेला है. जै रगुवीर! जै श्री रगुवीर की जै. जै श्री रगुवीर की जै. जै श्री रगुवीर की जै. आप कहा चले गए ते जूटे मालिक? मैं आपको चारों तरफ धूड रहा था. वहाँ उस घर में बहुत परेशानी है. गाव के लोग तो… चुप-चाप नाव में वापस चलो, शंकरलाल. यहां किसी को भी मिलने की ज़रुवत नहीं है. कोई हमें देख ले उसे पहले घाट पर पहुंचना होगा. चलो. जी छोटे मालिक. न्यायरत्पंडित. यह बात क्यों ने कर रहे हैं? रगुवेर, यह क्या किया आपने? यह पूजा का स्थान है. यहां तुम लोग क्यों आए हो? सब का पाप उन्होंने अपने सर पर लेने के कारण. यह अपने आपको संभाल नहीं पा रहे हैं. जाओ, जाओ तुम सब लोग यहां से. जाओ, जाओ. चल बेटी, चल. मा, इसके लिए जिम्मेदार है उस हारू की बेटी. उसने जरूर वहाँ कोई अनाचार किया हूँ. अमीर घर में शादी हो रही है, तो जमीन पर पैर नहीं रुक रहे. मेरे साथ शादी नहीं कराई. लेकिन अमीर देखकर राजी हो गई. सुनाये, जिसके साथ शादी हो रही है, उसने पहले दो बार शादी की थी. दो-दो पत्नी मरी है उसकी. लेकिन मुझे पसंद नहीं किया. ओ मा, जैसे भी हो, उसकी शादी तोड़ नहीं हो. या, क्या कहा तुमने? लेकिन मुझे तो… जुप-चाप गया है. उसने किसी को कुछ नहीं कहा. सुबलाई नहीं कहा मुझे. फिर से वही गलती दोर आई चंदर ने. उस लड़की का अशिरवाद हो चुका है. वहां कोई चाता है? नहीं, अब मुझे उसके प्रतिक कठोर होना होगा. बड़े मालीक! बड़े मालीक! मानना परिवार से बड़े मालीक आये हैं. तो बड़ी बहू, तुम्हारे प्यारे बतीजे के साथ क्या बाचित हो रही थी? यह देवर आभी दुश्मन की तरफ से हैं, क्या? ओ मा, छी छी. यह सब बाते मन पे मतलो. ऐसी सब बाते नहीं करनी चाहिए. अरे तुम इतनी परेशान क्यों रही बड़ी बड़े माजाग भी नहीं समझते हो, क्या? तो, ससुर महाशर, उस लड़की की कुंडली करना करके, आप एकदम आश्चरी में पड़ गए न? आह, प्रीतराम, चुप हो जाओ. देवर जी, तुम बैठो. नहीं, आज मैं बैठूंगा नहीं. मुझे जल्दी जाना है. तुम्हारे इस प्रीतराम से कह देना. चंदर के लिए इसने जिस लड़की का चैन किया है. उससे मैं पूरी तरह सहमत हूँ. ओ, रानी. अज घाट पर कोई नहीं है. क्यों, भाई? क्या हुआ है? हाँ, वही तो. अज ज्यादा देर हो गई इसलिए शायद. अज सुबह से कितना कुछ हो गया न, बूर जी? अच्छा, एक बात मुझे सच-सच बता. आज पंडी जी के वहां इतना कुछ हो गया. तुझे कुछ भी नहीं पता चला. इतनी अजीब अजीब घटनाए हो गई लेकिन किसी को तो कुछ भी समझ में नहीं आया कि हुआ क्या था. अशेरे की बात है न? अहां सही का बूर जी, मैं… ओ, मा जी आई है. पंडी जी कैसे है अब? इधर आ, बात करनी है. न्यायरत्न पंडीत, क्यों रानी की शादी के लिए राजी नहीं है, पता है? तुम लोगों के भले के लिए. वो ये सब बाते खुलकर नहीं बताना चाहते थे, लेकिन उन्होंने गरणा करके देखा था, कि अगर ये शादी होती है, तो रानी की मृद्य जरूर होगी. बुआ जी, क्या हुआ बताइए न, क्या हुआ बताइए न, क्या हुआ बताइए न, कुछ नहीं हुआ, तु जा, नहीं नहीं, मैं नहीं जाओंगी, मैं कहीं नहीं जाओंगी, बताइए, तु जा नहीं, मैं नहीं जाओंगी, मैं कहीं नहीं जाओंगी, बताइए, तु हम लोग पंडिजी के आदेश का पालन नहीं कर पाए इसका कारण है कि भाया रानी की शादी राकाल जैसे एक अदेड उमर के आत्मी के साथ नहीं कराना चाहते थे लेकिन राकाल के साथ शादी करने से ये पाप पंडिजी दुला सकते थे साथ में तुम लोगों की बेटी भी बज़ जाती है शास्त्र में लिखा है जिस आदमी की दो पत्मिया चल बसी है उसके साथ शादी करने से तीसरी भी मर जाएगी जोविया मुझे तुम्हें साउधान करना था जो मैंने कर लिया अब तुम लोगों की मर्जिस जो चाहे कर दो और भूवाजी क्या हुआँ जी बताओ ना और बूवाजी क्या हुआ है माझी अभी क्या बोल कर गई आपसे बोलियेने भूवाजी बोलियेना क्या हुआ है बूवाजी झाल झाल जय लक्षमी जनारदन की जय बुआ जी ओ बुआ जी लीजे भैया लीजे लीजे पिता जी रानी मेरा एक काम कर दे नटो बर बहरूबी के घर थोड़ा सा प्रसार दे करा जा जा बिले क्या हुआ खेमी क्या इतना सोच रही है दिल में कोई संदे मत रखना बेहन तु रगुवीर जी की लीला को अब तक समझी नहीं क्या वो स्वयम रानी की रक्षा करते हैं क्या वो कभी उसकी जान ले सकते हैं लेकिन न्याय रत्नपंडे जी की वानी अरे वो तो रगुवीर जी के उपर नहीं है हाँ मुझे पता है लेकिन ऐसी बात सुनकर किसके दिल में डर नहीं बैठेगा बोलो और इसके अलावा रहने दिखें में यह सब लेकर तू और परिशान मत हो कल तो हमें कलकत्ता जाना है तू जाकर सामान बादने शुरू कर जा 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 गोविंद तू मेरे साथ एक बार आना ठीक हो